Welcome to Neetika study point. मैं हूं नीति और आज हम जानेंगे spleen या प्लीहा के बारे में। spleen जो है वो हमारे बॉडी में पाए जाना पाए जाने वाला एक lymphatic system का पार्ट होता है, जो कि हमारे बॉडी को प्रोटेक्ट करता है इन्फेक्शन से, जर्म से, क्योंकि ये एक lymphatic system का पार्ट होता है और हमारे बॉडी में जो फ्लूइड है उसका बैलेंस भी ये बनाता है। spleen या प्लीहा जो है वो शरीर की सबसे बड़ी लिम्फ गांठ होती है और इसे शरीर का ब्लड बैंक भी कहा जाता है। spleen को यहाँ पे आरबीसी का कब्रिस्तान भी कहा जाता है, क्योंकि जब आरबीसी या रेड ब्लड सेल डिस्ट्रॉय होते हैं या फिर कहें उनका जब जब वो टूट फूट जाते हैं तब ये spleen में ही आकर जमा हो जाते हैं। spleen की जो उत्पत्ति है वो मीजोडर्मल होती है। spleen की और हम बात करें, देखें इसका स्ट्रक्चर किस प्रकार से होगा, तो सबसे पहले जान लीजिए spleen जो है वो रेटिकुलो एंडोथेलियमी टिश्यू की बनी हुई होती है और इसके अंदर टिश्यू भरे हुए होते हैं, जिसे यहाँ पे स्प्लेनिक पल्प या फिर रेटिकुलो एंडोथेलियल ऊतक या टिश्यू कहा जाता है। यहाँ पे हमने जाना कि स्प्लीहा या spleen जो है उसमें स्प्लेनिक पल्प भरे हुए होते हैं और इस स्प्लेनिक पल्प को यहाँ पे दो भागों में डिवाइड किया गया है। पहला होता है श्वेत मज्जा या फिर वाइट पल्प, दूसरा है लाल मज्जा या फिर रेड पल्प। श्वेत मज्जा या वाइट पल्प जो है उनका आकार है वो नियमित नहीं होता है, एक साइज में नहीं हो सकते हैं और ये वाइटिश एरिया के समान दिखाई पड़ते हैं और इसीलिए इन्हें श्वेत मज्जा या वाइट पल्प कहा जाता है। इन एरिया में या कहें वाइट पल्प में नोड्यूल्स पाए जाते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे लिम्फोसाइट्स का जाल भी पाया जाता है। हमारा सेकेंड एरिया होगा लाल मज्जा या रेड पल्प। ये spleen का सर्वाधिक एरिया या फिर भाग बनाता है। कंपेयर करें हम रेड और वाइट पल्प की, तो रेड पल्प का एरिया जो है वो ज़्यादा होता है और ये लाल रुधिर कणिकाओं की इनमें अधिकता पाई जाती है, इसीलिए ये रेड कलर में दिखाई पड़ते हैं। ये सीरा विवरों के बने हुए होते हैं और इनके बीच-बीच में टिश्यू भरे हुए होते हैं। हमारा जो रेड पल्प है उसमें जालक तंतु, एरिथ्रोसाइट, लिम्फोसाइट, मैक्रोफेज, मोनोसाइट्स पाए जाते हैं। यहाँ पे हम देखें spleen का जो साइज है वो क्या होगा, तो साइज जो है वो 12 सेंटीमीटर लॉन्ग होता है, 5 सेंटीमीटर इसकी थिकनेस होगी और 7 सेंटीमीटर ये वाइड होता है और ये पाया जाता है हमारे स्टमक के पीछे।
यहाँ पे अगर हम बात करें spleen का जो फंक्शन है वो क्या होगा, तो सबसे पहले ये जान लीजिए कि ये रक्त कणों का निर्माण करती हैं। हम सभी जानते हैं कि जो ब्लड है या फिर रक्त कण जो है उसका निर्माण बोन मैरो के द्वारा किया जाता है। पर जब गर्भावस्था होता है, प्रेगनेंसी का टाइमिंग होता है, तब spleen के द्वारा रक्त कणों का निर्माण किया जाता है। पर बाद में यहाँ पे जो रक्त कणों का निर्माण है वो बोन मैरो के द्वारा किया जाता है। सेकंड यहाँ पे क्या होता है इसका फंक्शन, ये फिल्टर करता है ब्लड को, ब्लड से जो वेस्ट सेल होते हैं, साथ ही साथ जो डैमेज ब्लड सेल हैं उनको फिल्टर कर देता है, जिससे कि जो हमारा ब्लड है वो क्या हो जाता है, साफ हो जाता है। थर्ड यहाँ पे है ये एंटीबॉडीज़ का निर्माण करता है, साथ ही साथ वाइट ब्लड सेल बनाता है जो कि हमारे बॉडी को बचाता है इन्फेक्शन से और दूसरे रोगजनक जो जीवाणु हैं, विषाणु है या कहें जो सूक्ष्म जीव हैं उनसे। नेक्स्ट अगर हम देखें तो ये हमारे फ्लूइड लेवल को भी मेंटेन करता है, हमारे बॉडी में जो पानी की मात्रा है उसको भी बैलेंस करने का कार्य spleen करता है। तो यहाँ पे इस प्रकार से spleen का फंक्शन हो जाता है ब्लड को फिल्टर करना, साथ ही हमारे बॉडी को इन्फेक्शन से बचाना। जब कोई इंसान मलेरिया रोग से पीड़ित हो या फिर कोई मलेरिया का पेशेंट हो तो उसका जो spleen है वो बड़ा हो जाता है, क्योंकि इस समय लिम्फोसाइट और आरबीसी की जो संख्या है, मृत आरबीसी की जो संख्या है वो बढ़ जाती है और इसके स्टोरेज के लिए यहाँ पे spleen का जो साइज है वो बढ़ जाता है। तो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट है कि मलेरिया पेशेंट का जो spleen है उसका जो साइज है वो बड़ा हो जाता है। यहाँ पे spleen और लीवर को एक साथ आरबीसीएस का छनित्र भी कहा जाता है। तो इस प्रकार से देखा जाए तो spleen हमारे बॉडी में बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है, जो कि हमारे स्टमक के पीछे पाया जाता है और लिम्फोसाइट का भाग होता है। साथ ही इसे कहा जाता है आरबीसी का कब्रिस्तान। आज का इस video प्लीज़ लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए।
video अच्छा लगा तो।
Thank you so much for watching.